अगर आप ads exchange application के अंदर login कर रहे हैं और वहां पर आपको यह वाला ही रहा जाती है something went wrong करके ठीक है तो आप इस problem को कैसे fix करोगे वह अच्छी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तो वीडियो को यहां पर पूरा जरूर देखेगा तो कि आप इस लोगों को ads exchange में something went wrong लि internet connection को आपके बार बंद कर दीजेगा और अपके phone को आप aeroplane mode या फिर offline mode पर लगा दीजे ठीक है प्रोसेस करने के बाद एक बार फिर से यही सेम प्रोसेस आपको करना है मतलब बंद करना है offline mode, aeroplane mode और उसके बाद आपका mobile data on करना है और application के अंदर जाकर वह आप इससे login कर जाएंगे या फिर application apps होगा उसके बाद यहाँ पर आपको ads exchange application खुलना है और इसका data और यहां से cache clear कर देना है ठीक है यहां से data और cache या फिर clear storage और clear cache के उपर दबाईए और यह process करने के बाद आपकी जो problem है वो fix हो जाएगी अभी-कभी login के अंदर दिक्कत होती है क्योंकि application जो है थोड़ी देर के लिए बंद कर दिया गया होता है कोई नए update वगरा के लिए maintenance में आता है तो उस case में आप अगर आपका login नहीं हो रहा तो एक आदी घंटी के बाद वापिस से try कीजिएगा आपका जो login हो successful हो जाएगा password और आपका user id है वो बस आपको सही तरीके से ताकि आपका जो login हो सही तरीके से हो सके